Infinex Horde 30 इसे consider करना चाहिए कि device में gaming processor देखने को मिलता है और साती में device में decent display और device में कुछ compromises भी हैं जैसे कि device की selfie के मा 8 Megapixel की हो और finally finally हमारे पास box आचुका है Infinex Horde 30 का तो इसे unbox करते हैं तो box को open करती हैं में device देखने को मिल जाती जो कि rapper में pay को और rapper के उपर कुछ specifications में लिखी हुई है जो कि हम बाद में cover करेंगे और device के बाद box में हमें warranty card देखने को मिलता है और बात का device की further accessories की तो box में में silicon case देखने को मिलता है यह decent quality के और उसके साथ box में में 33 watt का adapter देखने को मिलता है तो start ही करती है इसके processor के साथ जो कि device में मेडियाटी का है लिए G88 processor देखने को मिल जाते है जो कि काफी powerful processor और अगर आप device को gaming के लिए भी consider करना चाते हो तो consider कर सकते है क्योंकि budget smartphone के साथ से device best option है और day to day easy जो है multitasking और प्रोसेसर की performance आपको disappoint नहीं करने वाल और अब चलती ही device की display की तरफ जो कि device में में IPS display देखने को मिलेगा full HD resolutions के साथ जिसके colors आपको optimize और बैतरी देखने को मिलेंगे और display में 90Hz refresh rate की support भी देखने को मिलेगी जो कि display smooth भी feel ओलने वाला है बाकि display में आपको 500Hz की big brightness देखने को मिलेगी जो कि enough तो नहीं outdoor usage की सबसे पर decent है और display के bezels और chin भी optimize देखने को मिलेगी तो overall device के display भी आपको disappoint नहीं करने माला है और अब बात करते है device की design और cameras की तो device की design काफी shiny और attractive है क्योंकि design make finish के साथ आ रही जो की काफी attractive design के साथ आ रही और बात करें cameras की तो main sensor हमें 50 megapixel का देखने को मिलेगा जो कि optimize भी होगा और budget smartphone के साथ देखने को मिलेगा जो कि design को बरकरार करने के लिए लगाया गया है और बात करें selfie camera की तो device में हमें 8 megapixel की selfie camera देखने को मिलते है जो कि यहां पर compromise नहीं करना चाहिए था और device की selfie disappoint करेगी तो device overall average camera combination के साथ आ रही है और अब बात करते है device की extra features की तो device आपको out of the box android 13 के साथ देखने को मिलेगा और infinex UI xOS 13 देखने को मिलेगा और बात करें device की variants की तो device तलाल पाकिस्तानी market में एक ही variant के साथ आ रही है जो कि 8256 GB के साथ है और 8 GB virtual rim की support भी देखने को मिलेगी और लास्ट में बात करते है device की battery और charging के बारे में तो device में 5000 mH की massive battery देखने को मिलेगी 33 watt fast charging की support के साथ जो कि budget smartphone के साबसे decent है तो ये तो थी device की specifications जो कि 45,000 के साथ device based specifications के साथ आ रही है बाकि वीडियो इंफार्मेटिव लोगाओ तो लाइक को चैनल को लागमी से subscribe कर दें